साथियों, आप सबों का स्वागत है हमारे YouTube channel agriDigest पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक इम्पोर्टेंट वैकेंसी के बारे में। तो इस पूरे वीडियो में हम लोग देखेंगे जो ये वैकेंसी किसके द्वारा जारी किया गया है, कितने टोटल पोस्ट है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, क्या एज रिक्वायर्ड है, साथ साथ में हम लोग ये भी जानेंगे सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या है और इसमें कितने स्टाइपेंड या सैलरी दिए जाएंगे। तो हम जो बात कर रहे हैं आज के इस वैकेंसी के बारे में, ये vacancy national botanical research institute के द्वारा जारी किया गया है और इस एडवर्टाइजमेंट में सारी चीज़ बताए गए हैं। तो हम लोग देखते हैं ये क्या-क्या दिया गया है। तो सबसे पहले इस एडवर्टाइजमेंट में बताया गया है जो national botanical research institute Lucknow है, ये बेसिक और अप्लाइड रिसर्च करती है प्लांट साइंस के इम्पोर्टेंस एरिया में। जितने भी इम्पोर्टेंट एरियाज़ है प्लांट साइंस के, उसमें साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल रिसर्च करती है। और जो भी एलिजिबल और इंटरेस्टेड candidates होंगे उनके लिए एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं और इस वैकेंसी के लिए जो सिलेक्शन होना है वो interview के द्वारा होगा और प्योरली ये टेम्प्रेरी पोजीशन है। आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है जो ये जो वैकेंसी वो प्योरली टेम्प्रेरी है, यानी आपका परमानेंट ये जॉब नहीं होगा। ये क्या कहता है, जो C S I R N B R I का जो स्पॉन्सर Project है उसके लिए ये वैकेंसी जारी की गई है। तो वो कौन-कौन से हैं, तो पहला जो एरिया है देखिए, area one botanical garden plant conservation and agro technologies, इस एरिया में Project एसोसिएट का पोजीशंस है, जिसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो एसेंशियल है वो एमएससी इन बॉटनी या प्लांट साइंस में होना चाहिए। और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन में जो आपको morphological characteristic of economic plants का आपको नॉलेज या एक्सपीरियंस होना चाहिए। और जॉब रिक्वायरमेंट में क्या करना है, to work on D U S centre at C S I R N B R I Lucknow for bougainvillea, canna and gladiolus crops. ये मतलब आपको ये तीन क्रॉप्स है जिसके लिए आपको काम करना है एन बी आर आई में। इसमें जो एज कंडीशन है वो 35 इयर्स होना चाहिए। इसमें आपको स्टाइपेंड के बारे में बताया गया है जो थर्ट-, 31,000 है पर मंथ, उसके साथ एच आर ए आपको दिया जाएगा और plus H R A to scholars who are selected through national eligibility test, यानी उन्हीं को एच आर ए दिया जाएगा जो एलिजिबिलिटी टेस्ट क्वालिफाई करके पहुंचे हैं।
इसके साथ साथ में ये भी बताया गया है जो पच्चीस हज़ार प्लस एच आर ए उन सभी को दिया जाएगा जो इस कैटेगरी में नहीं फुलफिल करते, यानी जो एंट्रेंस टेस्ट दे के नहीं आए हैं उनको पच्चीस हज़ार दिया जाएगा, साथ साथ में एच आर ए दिया जाएगा। तो ये मतलब स्टाइपेंड में अंतर है। और प्रोजेक्ट, जिस प्रोजेक्ट के लिए वैकेंसी है या ये प्रोजेक्ट एसोसिएट का जो रिक्रूटमेंट किया जाएगा उस प्रोजेक्ट का नाम है establishment of D U S test centre at C S I R N B R I Lucknow for bougainvillea, canna and gladiolus crops. इसका नंबर ऑफ पोजीशन एक है। अब दूसरा जो है एरिया टू, वो फार्माकोग्नोसिस, फाइटोकेमिस्ट्री और प्रोडक्ट डेवलपमेंट। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं फील्ड असिस्टेंट के लिए प्रोजेक्ट एसोसिएट या एस आर एफ, इस सभी के लिए मतलब वैकेंसी निकाला गया है। इसमें भी सारे डिटेल्स दिए गए हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, जॉब स्पेसिफिक क्या होगा आपका, एज क्या कंडीशन है, स्टाइपेंड कितने दिए जाएंगे, प्रोजेक्ट का नाम क्या और पोजीशन। अब इसके साथ साथ Project एसोसिएट टू का भी वैकेंसी जारी किया गया है, जिसमें आपको बैचलर डिग्री चाहिए आयुर्वेद में। इसके साथ साथ दो इयर्स का आपका आर एन डी में एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगला जो हम बात कर रहे थे जो एरिया टू में ही है, प्रोजेक्ट असिस्टेंट का है, जिसमें बीएससी केमिस्ट्री या आपका मेडिसिनल एनालिटिकल केमिस्ट्री, इन केमिस्ट्री के अलग अलग एलाइड सब्जेक्ट में अगर आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो आप इस पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसका दिया हुआ है क्या एक्सपीरियंस चाहिए, कितने ईयर मैक्सिमम ईयर है, क्या स्टाइपेंड रहेगा, वो सारा चीज़ में मेंशन किया गया है। अब हम जो बात करने जा रहे हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है और एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, तो एरिया नंबर थ्री जो प्लांट इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजीज़ है, इसके अंतर्गत यंग प्रोफेशनल टू जो पोजीशन का नाम है वो यंग प्रोफेशनल टू है। इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन देखिए, एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको साफ साफ दिखेगा, MSc agricultural science, botany, plant science, environmental science, environmental biology, microbiology, chemistry and applied chemistry. ये सभी मतलब पोस्ट, ये जो पोस्ट है यंग प्रोफेशनल टू का, इसके लिए मतलब एसेंशियल क्वालिफिकेशन वो एमएससी एग्रीकल्चर ज़रूरी है। अब डिज़ायरेबल में भी बताया गया है जो उन candidates को प्रेफरेंस दिया जाएगा जो टू इयर्स का रिसर्च एक्सपीरियंस रखते हैं रिलेवेंट एरिया में और साथ साथ में बेसिक कंप्यूटर स्किल। यानी अगर कोई भी एमएससी का स्टूडेंट्स है और उन्होंने एमएससी एग्रीकल्चरल साइंस में किया है और भी उसके अलाइड सब्जेक्ट से भी किए होंगे, और अगर उसके पास दो साल का रिसर्च में एक्सपीरियंस है रिलेवेंट एरियाज़ में और साथ साथ में कंप्यूटर का बेसिक स्किल्स उसके पास है, तो वो इस पोजीशंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो आपका मैक्सिमम एज लिमिट है वो 45 इयर्स है, साथ साथ में जो स्टाइपेंड दिया जाएगा वो आपको 35,000 पर मंथ दिया जाएगा।
और प्रोजेक्ट का जो नाम है to study the effect of arsenic accumulation on aroma, nutritive value and glycemic glycemic index of short grain aromatic rice grown in arsenic affected district of eastern Uttar Pradesh. यानी ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में जो आर्सेनिक इफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स है उसमें जो एरोमेटिक राइस ग्रो किए जाते हैं तो उसमें जो आर्सेनिक का एक्युमुलेशन है या फिर न्यूट्रिटिव वैल्यू है या फिर क्या कहता है ग्लाइसेमिक इंडेक्स है शॉर्ट ग्रेन में, उसमें रिसर्च किया जाएगा। उसके स्टडी के लिए ये यंग प्रोफेशनल को हायर किया जा रहा है और नंबर ऑफ पोजीशन सिर्फ एक ही है। दूसरा जो एरिया है एरिया नंबर फोर, वो माइक्रो मॉलिकुलर बायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी के लिए है, जिसके लिए दो ट्रेनी, जो ट्रेनी का रिक्वायरमेंट है, पोजीशन का नाम ट्रेनी है, दो मंथ के लिए वो स्टूडेंट पीजी के हो सकते हैं और plant science, botany, biochemistry, life science या बायोटेक्नोलॉजी के जो भी स्टूडेंट्स होंगे पीजी के, वो इसके लिए एलिजिबल है। साथ साथ में जो टू इयर्स उनके लिए 28 इयर्स एज लिमिट है और स्टाइपेंड जो उनको दिया जाएगा फाइव थाउजेंड पर मंथ। साथ साथ में जो प्रोजेक्ट का नाम है exploring exploring brassinosteroid mediated mechanism of plant growth and adaptation under elevated CO2 condition. तो जो भी स्टूडेंट अगर पीजी कर रहे हैं या प्लांट साइंस के वो स्टूडेंट्स हैं बायोकेमिस्ट्री के, तो वो एज ए ट्रेनी के रूप में भी टू मंथ के लिए आप काम कर सकते हैं। इससे बहुत सारे आपको एक्सपीरियंस मिलेंगे और आगे के आपके जर्नी में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। तो अगर आप पीजी के स्टूडेंट्स हैं प्लांट साइंस, बॉटनी, बायोकेमिस्ट्री में, लाइफ साइंस में, बायोटेक्नोलॉजी में, तो आप भी इस पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ये डेट ऑफ interview, क्योंकि हमने बता दिया है जो सिलेक्शन का प्रोसीजर है वो interview के ही द्वारा किया जाएगा, तो उसके लिए डेट और वेन्यू क्या है interview का, तो वो बता दिया गया है। जो एरिया वन का जो हमने डिस्कस किया उसका जो interview है वो 18 तारीख को होगा, यानी 18 मार्च को 11 बजे से। एरिया टू का 19 मार्च को होगा 11 बजे से। एरिया थ्री का 20 मार्च को क्या कहते हैं 11 बजे से होगा, और एरिया फोर का जो वो भी, वो भी 20 मार्च को रखा गया तीन बजे से। और ये सभी का जो लोकेशन है, इन सभी जो लोकेशन है उसके लिए K N Kaul block, N B R I, Rana Pratap Marg, Lucknow, यानी जिस जो नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा ये वैकेंसी जारी किया गया है और उसी में इसका आपका interview भी होगा 18, 19, 20 मार्च को और अलग-अलग एरिया के। अगर एरिया वन में आप अप्लाई कर रहे हैं तो 18 मार्च को आप interview देने के लिए जाएंगे, एरिया टू के लिए आप 19 मार्च को जाएंगे और एरिया थ्री और फोर के लिए आपको 20 मार्च को जाना पड़ेगा और टाइम जो सबका है वो 11 बजे से रखा गया है। साथ साथ में इस पोजीशंस के लिए और ये जितने भी वैकेंसी आपको हम बता रहे हैं इसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशन भी रखे गए हैं और वो टर्म्स एंड कंडीशन क्या है उसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं थोड़ा सा।
तो बताया जा रहा है जो Application form जो है ये आपको वेन्यू में भी मिल जाएगा उसी डेट पे। इसके साथ साथ में अगर कैंडिडेट चाहता है तो वो डाउनलोड कर सकता है अपने Application form को एडवांस में वेबसाइट से। जो वेबसाइट है W W dot N B R I dot R E S dot in, यहाँ से आप इसके Application form को डाउनलोड कर सकते हैं। और जब आप interview देने जाएंगे उस समय आपको कम से कम एक लेटेस्ट photograph लेके आना है, मतलब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ज़रूरत है वो हम बता दे रहे हैं आपको। तो आपके लिए एक लेटेस्ट photograph होना चाहिए, original documents along with self attested copy of certificate of examination pass, यानी जो भी आप एग्जामिनेशन पास किए हैं उसके selfattested copy होना चाहिए फ्रॉम matriculation से लेकर के अब तक। यानी अगर आप मैट्रिक का हुआ, इंटरमीडिएट्स का हुआ, ग्रेजुएशन का, पीजी का, वो सारे के मार्कशीट selfattested होना चाहिए। और वो सभी certificate जो आपका date of birth को इंडिकेट कर रहा है और एक्सपीरियंस certificate भी होना ज़रूरी है। अब Selection का मोड के बारे में भी थोड़ा बता दें आप सबों को। Selection का मोड क्या रहेगा, तो interview, जैसे हम पहले भी बात किए हैं इस वीडियो में, जो आपका Selection का मोड वो interview है। लेकिन अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा हो जाते हैं तो एक screening test भी लिया जा सकता है जो multiple choice का होगा। यहाँ दिया हुआ है जो screening test compromise comprising of multiple choice objective question may be held for short listing candidates for the interview. यानी अगर अगर candidates बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो, तो शॉर्ट लिस्टिंग करने के लिए एक इंटर क्या कहता है screening test भी लिया जाएगा objective टाइप का। दूसरा क्या इस बारे में बताया गया, दूसरा पॉइंट हम लोग जब बात करेंगे, the appointment of selected candidates in CSIR funded project will be co-terminate with the project subject to his or her satisfactory progress. यानी किसी को भी इस Project में कंटिन्यू किया जाएगा या हटाया जाएगा तो ये किस पे डिपेंड करेगा, तो उसका जो वर्क सेटिस्फैक्ट्री उसके ऊपर, यानी आप कैसा काम कर रहे हैं, आपका क्या प्रोग्रेस रिपोर्ट है, उसके आधार पे आपको कंटिन्यू किया जाएगा। लेकिन ये भी मेंशन किया गया है जो Project के लिए जिसको भी हायर किया जाएगा उसका जो मैक्सिमम Project के लिए जो टेन्योर होगा वो पाँच साल से ज़्यादा नहीं बनाया जाएगा। साथ साथ में ये सभी चीज़ों को आप पढ़ सकते हैं, जो आपका सी जी पी ए या एस जी पी ए में आपको मार्क्स मिल रहा है उसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, परसेंटेज रूप में देना है। और ये भी बता दिया गया है जो नंबर ऑफ पोजीशन वो वेरी कर सकता है टाइम ऑफ Selection के टाइम में, ये भी है। और ये भी आपको यहाँ एक चीज़ ध्यान देना है, अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा हो जाते हैं interview के लिए तो पॉसिबिलिटी ये भी है कि interviews may continue till late in the evening और द next day also, यानी लेट इवनिंग तक भी हो सकता है या फिर next day के लिए उसको कंटिन्यू किया जा सकता है। इसलिए ये कैंडिडेट से मतलब रिक्वेस्ट किया जाता है, उनको सजेस्ट किया जाता है जो वो अपना ट्रैवल प्लान्स अकॉर्डिंगली करें।
ये सारे चीज़ इसमें दिया गया है, आप क्या कहते हैं पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं। और जो भी एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं वो तो ज़रूर इस वैकेंसी को अप्लाई करें और इससे आपको क्या कहते हैं नई चीज़ों को सीखने का मौका मिलेगा, एक रिसर्च पे आपको काम करने का मिलेगा। तो ये बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है किसी रिसर्च प्रोजेक्ट के लिए। तो अगर आप किसी रिसर्च प्रोजेक्ट में काम करना चाहते हैं या हायर एजुकेशन का आपका प्लान है आगे, तो आप इसमें ज़रूर इस तरह के प्रोजेक्ट पे अप्लाई क्या करें, ताकि इससे आपका जो आपका प्रैक्टिकल नॉलेज और थ्योरेटिकल नॉलेज वो भी इंक्रीज़ होगा। तो इस तरह का वीडियो को आप जानने के लिए, इस तरह से वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि हम जो भी वीडियोज़ अपलोड करें वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो इसी के साथ आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।